टाइप ऑफ शेयर्स या कैटेगरी ऑफ शेयर्स आपने जो चूज किया उसमें आप लोगों को बेनिफिट्स क्या क्या मिल रहे थे? किसी में आपको टू एक्स मिल रहा था, किसी में आपको इंट्राडे फैसिलिटी नहीं मिल रही थी, है ना, और किसी में आपको पूरी तरीके से डिलीवरी लेना पड़ रहा था। तो ये क्या चीज है, ऐसा क्यों, ऐसा भेदभाव क्यों भाई शेयर्स पे? अभी तक आप लोगों ने तीन कैटेगरी देखी है शेयर्स की, एक तो Large cap बड़े शेयर्स, दूसरा Midcap उससे छोटे शेयर्स, और तीसरा Smallcap उससे छोटे शेयर्स, और चौथा बोला जाए तो पैनी चिरकुट शेयर्स, दस दस बीस बीस तीस तीस रुपए वाले शेयर्स। अब इन शेयर्स को भी अलग अलग कैटेगरी में बांट करके रखा हुआ है, जैसे A category, A category shares कैसे होते हैं? अच्छे शेयर्स होते हैं जो कि सारी फैसिलिटी प्रोवाइड कराते हैं। आपको इस पे इंट्राडे भी मिलेगा, आपको डिलीवरी मिलेगा, आपको पांच एक्स मिलेगा, क्लियर है, आप लोगों को लीवरेज मिल जाएगा, मार्जिन मिल जाएगा, ब्रैकेट ऑर्डर, कवर ऑर्डर, सारी फैसिलिटी मिल जाएगी। फिर इसके बाद में धीरे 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 कैटेगरी घटते घटते हो जाती है बी, बी के अंदर ही कैटेगरी आ जाती है बी वन, बी टू, फिर उसके बाद में S, M, T, S M, M T, X, X T, X D, Z. These are what? These are category of shares. पता है ना आप लोगों को, बड़े शेयर से लगाकर तो छोटे शेयर्स तक सबको कैटेगराइज करके रखा हुआ है, और जैसी जैसी कैटेगरी है वैसे वैसे बेनिफिट्स हैं। अच्छे शेयर्स यानी एक कैटेगरी के शेयर्स पर सारे बेनिफिट्स मिलेंगे, और जैसे जैसे कैटेगरी घटती जाएगी शेयर की तो उसके बेनिफिट्स धीरे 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 कम हो जाएंगे। और आप लोगों ने शायद सुना होगा कि भैया जितने बड़े शेयर्स होते हैं वो दिन भर में कितना भी ऊपर और कितना भी नीचे चले जाते हैं, यानी उन लोगों का हायर रेंज और लोअर रेंज अनलिमिटेड होता है। पता है ना आप लोगों को, जिसको बोलते हैं ना अपर सर्किट है ना लोअर सर्किट है। क्लियर है? अब बात करते हैं अपन कुछ शेयर्स की जो कि टी कैटेगरी के हैं, लेटेंट व्यू है ना, बाय नहीं हो रहा था ना इंट्राडे पर, तो वो किस कैटेगरी का शेयर है? टी। टी बोले तो ट्रेड टू ट्रेड। ऐसे शेयर्स केवल डिलीवरी बेसिस के लिए होते हैं, यानी
सर ये B one B one B two S M sir ये कौन से हैं?
ये सारे छोटी कैटेगरी वाइज बना दिया इसको। जैसे ए कैटेगरी की बात करेंगे तो बड़े शेयर्स जिसको आप लोग बोलते हो लार्ज, फिर उसके बाद में मिड में जाओगे तो बी, बी वन, फिर स्मॉल में जाओगे तो ये एस, फिर उसी के बाद में ये मीडियम शेयर्स, ये मीडियम में ही आ जाते हैं। और टी कैटेगरी बोले तो वो शेयर्स जिनको आप लोग इंट्राडे पर नहीं खरीद सकते। अब इंट्राडे पर फैसिलिटी क्या मिलती है? पांच गुना मार्जिन है ना, ब्रैकेट ऑर्डर, कवर ऑर्डर, तो ये सारी फैसिलिटी बंद हो गई। अब आपको खरीदना क्या पड़ेगा भैया, पांच सौ पांच रुपए का शेयर है तो पूरा पैसा दो, और शेयर को डिलीवरी पर ले लो। जरूरी नहीं है कि डिलीवरी पर खरीद के बेच नहीं सकते, डिलीवरी पर यानी पूरा पैसा देना पड़ेगा, क्योंकि कंपनी के ऊपर कर्जा ज्यादा है उसकी इक्विटी के मुकाबले, दैट्स वाई कंपनी उसके ऊपर या ब्रोकर उसके ऊपर फैसिलिटी उधारी वाला देता ही नहीं है। सिंपल सा मतलब है लिवरेज इक्विटी का जो है वो कम है और डेट का ज्यादा है। समझ में आ रहा है? Higher debt ratio than equity, company का कर्जा ज्यादा होने के कारण आपको उधारी वाली फैसिलिटी नहीं मिलती। ये कंपनी का डिसीजन नहीं है, ये एक्सचेंज का डिसीजन है कि भैया ये अपने जो रिटेलर्स हैं या बड़े क्लाइंट्स हैं उनको फैसिलिटी क्या-क्या दिया जाए। अगर कंपनी ज्यादा कर्जे वाली होगी तो ये टू एक्स इंट्राडे ये फैसिलिटीज आप लोगों को नहीं मिलेगी, और अगर कंपनी कम कर्जे वाली होगी तो आपको टू एक्स क्या थ्री फोर या फाइव एक्स भी मिलेगा आप लोगों को, मार्जिन मिलेगा। नब्बे क्या एक साल तक आप उसको उधारी पर होल्ड करके रख सकते हो, बट वो शेयर किस कैटेगरी का होना चाहिए? ए कैटेगरी का होना चाहिए। क्लियर है?
मतलब ये ब्रोकर टू ब्रोकर वेरी वो भी करता है।
ब्रोकर टू ब्रोकर भी वेरी करता है और आपके कंपनी टू कंपनी वेरी तो कर ही रहा है है ना।
हाँ।
अब मान लो कि एंजल ने ये दे दी फैसिलिटी, बट हो सकता है ग्रो आपको टू एक्स की जगह एक एक्स दे दे, वो और अपना सेफ्टी लेके चल रहा है।
सर कोटक न्यू पे जिसकी चार पाँच एक्स मिल जाती ना एंजल पे दो या तीन एक्स मिल
हाँ, बोल रहा हूँ कि कहीं ना कहीं वेरिएशन है आप लोगों का।
वेरी कर रहा है।
अब ब्रोकर कितना बड़ा रिस्क लेना चाहता है वो उसका कॉल है। एक रोज की लिस्ट आती है, डेली की रेगुलर लिस्ट आती है इनकी, जिसमें इनके रोज के मार्जिन, जरूरी नहीं है मार्जिन आपको आज जो मिल रहा है कल भी वही मिले, सेम भाव पे भी। पता है आप लोगों को, अगर भाव आज 505 पे भी बंद हुआ है तो जरूरी नहीं है कि कल 505 के भाव पे भी आपको टू एक्स ही मार्जिन मिले। कई बार ये फैसिलिटी को पूरी तरीके से बंद भी कर दिया जाता है अगर कोई बहुत बड़ा न्यूज आने वाला होगा तो। जैसा आप लोगों ने अभी जो बजट अपना इलेक्शन था, इलेक्शन पे सारी फैसिलिटीज बंद कर दी गई थी, पता है आप लोगों को, सारी फैसिलिटीज बंद कर दी गई थी, मार्जिन फैसिलिटीज बंद हो गई थी, आप मार्जिन पर शेयर्स को नहीं ले सकते थे।
चल रहा था।
ऑप्शंस के अंदर अगर आप लोगों ने सुना हो तो प्रीमियम्स बहुत हाई हो गई थी, बहुत ज्यादा पैसा लग रहा था आप लोगों को। क्यों? क्योंकि ब्रोकर नोज की बहुत बड़े रिस्क हो सकते हैं आप लोगों को। तो SEBI ने क्या बोला, SEBI ने बोला कि जो आप पांच गुना दे रहे थे अब उसके लिए काम करो, आप एक गुना या दो गुना ही दोगे, भले अच्छा शेयर भी था उसके ऊपर आप लोगों को लिवरेज फैसिलिटी नहीं मिल रही थी बिकॉज ऑफ हायर रिस्क। तो ये फैसिलिटीज को कम ज्यादा किया जा सकता है। अब डिपेंड करता है कि वो शेयर किस कैटेगरी का है। अगर एक कैटेगरी में पांच मिल रहा था तो उसको घटा के चार, तीन, दो या एक फैसिलिटी किया जा सकता है, ठीक है। अब बात करते हैं अपन लोअर सर्किट लिमिट और अपर सर्किट लिमिट, इसी के बारे में किसी को पता है क्या? लोअर सर्किट लिमिट और अपर सर्किट लिमिट।
सर सब कुछ न, सारे शेयर्स की कुछ ना कुछ लिमिट्स SEBI ने रेगुलेट की हुई है,
सर एक दिन में एक शेयर मैक्सिमम वर्थ जितना जा सकता है उसको अपर सर्किट लिमिट बोलते हैं।
ठीक है,
कोई पाँच, पंद्रह, बीस।
नीचे जितना जा सकता है मैक्सिमम वो लोअर सर्किट लिमिट हो गया। ये भी चेंज कर सकते हैं। पेटीएम जब बहुत ज़्यादा कंटिन्यूसली गिर रहा था तो पहले उसकी लोअर सर्किट लिमिट बीस परसेंट थी, लेकिन मैंने ऑब्जर्व करा था तो एक दिन उन्होंने दस परसेंट कर दी थी, तीन चार दिन जब लगातार उसका लोअर सर्किट लिमिट टच हो गया था।
हम्म, ठीक है, बहुत बढ़िया। और कोई एनिमन? हाँ जी, आप कुछ बोल रहे थे सर ऑनलाइन में।
सर SEBI ने सर्कुलेट किया हुआ है कुछ शेयर्स में कि इनकी लिमिट्स पाँच परसेंट, दस परसेंट, बीस परसेंट तक इनके सर्किट लग सकते हैं।
हम्म, ठीक है।
ये सर न्यूज़ रहती है
नहीं, ये न्यूज़ नहीं है, this is kind of like एक, आ, सर्कुलर होता है। अब जैसे मान लो कि आपने कोई ऐसा स्टॉक खरीदा रिलायंस, रिलायंस पे आप लोगों को क्या लगता है, डर है आप लोगों को क्या एक दिन में क्या रिलायंस दस परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट जा सकता है क्या ऊपर या नीचे? कितना देखा है आपने रिलायंस को, पॉजिटिव या नेगेटिव
चार पाँच
अभी तक?
एक परसेंट दो परसेंट।
पाँच पाँच
पांच, अभी कुछ दिन पहले गया था पांच परसेंट, है ना, पांच परसेंट।
हाँ। सौ डेढ़ सौ।
ऐसा कुछ हो सकता है कि रिलायंस भाग जाए बीस परसेंट ऊपर या बीस परसेंट नीचे गिर जाए? क्यों नहीं भाई?
कोई न्यूज़ के कारण हो सकता है सर, कोई अंदर का नहीं सर।
बहुत ही अच्छी न्यूज होगी, यानी बहुत बढ़िया डील होगी तो चांस है दस परसेंट, और उससे भी बिल्कुल रॉकेट वाली न्यूज होगी तो बीस परसेंट हो सकता है। लेकिन ये स्टॉक बंद नहीं होगा, पता है कभी इसका मोमेंटम बंद नहीं होगा।
नहीं हो।
ये डबल भी हो सकता है, ट्रिपल भी हो सकता है ये एक दिन में, बट होने के चांसेस हैं क्या?
नहीं।
नहीं है। वाई? Because of volume इसके अंदर ज्यादातर प्रमोटर्स के पास में है।
volume.
पता है आप लोगों को चलाता कौन है शेयर को? प्रमोटर चलाते हैं। और मार्केट में जितनी इक्विटी है, फ्री फ्लोट कैपिटल जितना है, उस हिसाब से ये उतना ज्यादा मूव कर नहीं सकता है। लेकिन अब बात करेंगे जो छोटे शेयर्स होते हैं, इन छोटे शेयर्स को चलाने वाले कौन होते हैं? ज्यादातर प्रमोटर्स। क्या करते हैं ये लोग?
भाई उनका
एक बाइंग करते हैं आर्टिफिशियल, ऊपर ले जाते हैं, फिर सेलिंग करते हैं, ऐसा करते करते कंटिन्यूसली ये वॉल्यूम को क्या करते हैं, वॉल्यूम को मैनिपुलेट करते रहते हैं। तो ऐसे शेयर्स जिसमें वॉल्यूम मैनिपुलेट की जा सकती है, फ्री फ्लोट यानी बाजार के अंदर उन शेयर्स की कैटेगरी को छोटा कर दिया जाता है कि ताकि अगर स्पेकुलेशन हो भी तो एक समय में ये बंद हो जाए। और सबसे मिनिमम कैटेगरी है लोअर सर्किट की दो परसेंट, और अपर सर्किट की देखा जाए तो नो लिमिट, अच्छे शेयर्स में नो लिमिट, दो परसेंट से लिमिट चालू होती है। जितने भी छोटे शेयर्स है दो परसेंट से चालू होंगे, दो, पांच, दस, बीस, चालीस, नो लिमिट, चालीस इज द डेडलाइन।
पचास।
दो, पांच, दस, उसके बाद में आप डाल दो इधर बीस एंड then चालीस परसेंट।
सर एक दिन में ये।
यस, एक दिन इंट्राडे का लिमिट है, ये सेम डे का लिमिट है। ऐसे जो सबसे छोटे स्टॉक होते हैं उनके ऊपर दो परसेंट और जो सबसे बड़े स्टॉक होते हैं अच्छे LargeCap उन पे नो लिमिट। अब ये कैटेगरी आप लोगों को कहां दिखेगी? ये कैटेगरी आप लोगों को दिख जाएगी रेडिफ मेल करके एक वेबसाइट है, रेडिफ मनी करके एक वेबसाइट है, वहां पर आप हर शेयर का कैटेगरी देख सकते हो। ये वाला फंडा क्लियर हुआ थोड़ा सा? हर शेयर अलग होता है, हर शेयर पर मिलने वाली फैसिलिटीज अलग है, हर शेयर पर आप लोगों के मोमेंटम्स अलग है, हर शेयर का ऊपर नीचे का चाल अलग अलग है।